Welcome to our official YouTube channel Exam Concept पे। इस वीडियो में बात करेंगे जो अभी लेटेस्ट में KVS PGT 2023 के एग्ज़ाम हुए थे, उसकी फाइनली आंसर की आयोग ने दे दी है और इसमें जो से दो से तीन दिनों का समय दिया गया है कि जो भी क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्शन लग रहे हैं, प्रति क्वेश्चन एक हज़ार रुपये दे के आप ऑब्जेक्शन अपना क्लेम कर सकते हैं। आइए दोस्तों, अगर आप लोग को नहीं पता हो तो आप लोग जाके अपना login ID, date of birth से या एप्लीकेशन नंबर या डेट ऑफ बर्थ या पासवर्ड से अपना लॉगिन करके पीजीटी को आंसर की देख सकते हैं कि आपने क्या आंसर सही किया और आयोग ने क्या आंसर माना है और इसकी एक्सपेक्टेड कटअप क्या जा सकती है interview के लिए। बेसिकली इस वीडियो में हम इंग्लिश सब्जेक्ट का बात करेंगे कि इंग्लिश सब्जेक्ट की एक्सपेक्टेड कटअप क्या हो सकती है जो आपको एक interview में शामिल होने के लिए ज़रूरी एक कट ऑफ मार्क्स होता है। तो interview के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ की अगर बात करें तो अगर पहले कट ऑफ बनाने से पहले दो तीन चीज़ों के लिए ध्यान देना पड़ता है कि नंबर ऑफ़ कैंडिडेट कितने थे कैंडिडेट और क्वेश्चन पेपर का लेवल क्या था। अगर दो चीज़ें अगर आपको पता रहे तो आपने जैसे पेपर देखा, अगर क्वेश्चन पैटर्न के लेवल की बात करें तो ना ही बहुत इजी था ना ही बहुत टफ। सीधे सीधे जिसने उसने सिलेबस बताया थे कि सीबीएसई बोर्ड में जो इलेवन एलेवेंथ क्लास एलेवेंथ में और जो ट्वेल्थ में एक बुक इंग्लिश प्रिस्क्राइब की गई थी, चाहे फ्लेमिंगो चाहे जो बिस्ता जो भी किताबों का सिलेबस दिए गए तो उसी से क्वेश्चन पूछे गए थे। स्पेशली एक ही दो चैप्टर जिसमें टट्स की राजा कहानी जो रहती है टट्स की उससे पूछे गए थे, स्टॉर्लिंग हॉर्स से लेके काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे। बाकी ग्रामर के क्वेश्चन ही थे। तो एक पेपर मॉडरेट लेवल का ही हमारा कहा जा सकता है कि मॉडरेट लेवल का ही एक पेपर आपके सामने देखने को मिले मिला है इस बार। और पेपर एज यूजुअल जैसा KVS देता है, ग्रामर में क्लॉजेस क्वेश्चन काफ़ी भर भर के आए थे, एक्टिव पैसिव ये सब था। बाकी अब देखते हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ interview के लिए क्या जा सकता है। और इस एग्जाम में नंबर ऑफ कैंडिडेट जो अपेयर हुए थे बहुत ही कम एबसेंटी थी, क्योंकि कोई भी एग्जाम दूसरे स्टेट्स में या सेंट्रल में थे नहीं, तो बच्चों ने चढ़ बढ़ के इस एग्जाम में अच्छा ए, मतलब भागीदारी ली है। तो इसमें अगर इंग्लिश सब्जेक्ट की बात करें कि इंग्लिश सब्जेक्ट की एक्सपेक्टेड कटअप क्या जा सकती है, वो भी 180 प्रश्न में। देखिए इसमें सब्जेक्ट के जो थे आपके सब्जेक्ट के 100 प्रश्न थे, बाकी पेडागॉजी रीजनिंग मिला के ये 80 प्रश्न, टोटल आपके 180 यही बनते हैं। इसी पे आपको interview के लिए बुलाया जाएगा। अगर सीटों की संख्या देखें तो एक सौ अड़ता एक सौ अड़तीस के प्लस सीटें थी इस बार, एक सौ अड़तालीस या अड़तीस इतने थी, तो इसके चार गुना कैंडिडेट को फोर एक्स के मल्टीप्लाई में बुलाया जाएगा। तो करीब करीब आप मान के चलिए कि 500 लड़कों को interview के लिए अपने यहाँ बुलाएंगे। देखिए अगर 500 लड़कों को बुलाते हैं तो एक्सपेक्टेड कटअप 180 में क्या जाएगी। देखिए जनरल की जो कटअप है हमारे सामने, जनरल की कटअप हमारे सामने निकल के आ रही है one twenty five to one ट्वेंटी एट इसके बीच में ही हमारी कटअप रहेगी जनरल कैंडिडेट की, अगर इंग्लिश में आप लोगों ने इतने क्वेश्चन सही सही करके आए हैं। अगर ओबीसी की बात कर लें इसी में, तो ओबीसी की कटअप थोड़ा सा इस बार interview के लिए बहुत ज़्यादा अंतर नहीं गिरने वाली है। 120 से लेके 123 तक आपको ओबीसी की कटऑफ मिल जाएगी। अगर मैं इसी में हम ईडब्ल्यूएस को शामिल कर लें तो ईडब्ल्यूएस की कटऑफ 122 से लेके 126 के बीच में मिल जाएगी। अगर एससी या एसटी की बात कर लें तो इनका वो 110 से लेके 115 के बीच में मिल जाएगी। तो आंसर की आ चुकी है, अपने स्कोर को आप लोग मिलाइए और उसके नीचे हमें कमेंट करके बताइए आपके मार्क्स कितने हैं। अगर सेफ जोन में है तो एक एक बात और, ये कोई फाइनल कटअप नहीं है, इस केवल एक्सपेक्टेड कटअप है, कटअप कम या ज़्यादा दा सकती है। इसमें ये बेस करता है कि आयोग ने पेपर कैसे सेट किया और कितने बच्चे उसमें अपेयर हुए हैं, ठीक। तो एक्सपेक्टेड कटअप अगर इतने नंबर आपके आ रहे हैं तो आप लोग सेफ जोन में हैं। Okay, thank you. ये एक्सपेक्टेड कटअप वीडियो थी, इसके साथ ही ये वीडियो ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।